नमस्ते प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका रामरूप शर्मा चैनल पर। मैं हूं रामरूप शर्मा और एक तारीख को शाम को सीबीएसई का एक बहुत बड़ा नोटिफिकेशन आया है, उसकी मैं बहुत सारी वीडियोस यहां पर इसलिए लेके आया हूं क्योंकि पूरे नोटिफिकेशन को एक साथ समझाना ठीक नहीं था, क्योंकि वो समझ नहीं आता, इसलिए मैं छोटी-छोटी वीडियोस में इन सारे पॉइंट्स को क्लियर आपके लिए कर रहा हूं। और इस वीडियो को शेयर जरूर करें, सभी बच्चों तक ये वीडियो जरूर पहुंचाएं। चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आगे आगे बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आप तक क्लियर वे में पहुंचते रहेंगे। साथ ही साथ पढ़ाई की भी वीडियो मैं लगातार आपके साथ डालता चला जा रहा हूं। अभी इस वीडियो का जो मेरा टॉपिक है वो है कंडक्ट ऑफ कंपार्टमेंट एग्जामिनेशन। देखिए अभी भी, क्योंकि देखिए जब तक उम्मीद है, जब तक हम जिंदा हैं और उम्मीद होनी ही चाहिए और सब कुछ सही होगा ही। जैसे ही कोविड का पीरियड धीरे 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 खत्म हो जाएगा, मेरा ख्याल है खत्म होने वाला है, तो ये सब चीजें ओपन होंगी। सीबीएसई ने ये कहा है कि अगर अपडेशन यानी कि किसी भी बच्चे के मार्क्स इंटरनल असेसमेंट के बेस पर और जो पासिंग क्राइटेरिया है उसके बेस पर आ, देने के बावजूद भी उसके मार्क्स उस क्राइटेरिया में क्वालिफाइंग मार्क्स नहीं बनते, तो उन बच्चों का जो एग्जाम है वो कंपार्टमेंट के रूप में बाद में कराया जाएगा। ठीक है ना, कंपार्टमेंट का एग्जाम बाद में भी होगा, एक सब्जेक्ट या दो सब्जेक्ट के लिए, ठीक है ना। तो कंपार्टमेंट का एग्जाम सीबीएसई बोर्ड जरूर कराएगा, बाद में कराएगा, ठीक है ना। और अगर वो बच्चे क्वालिफाइंग मार्क्स नहीं लेते हैं तो ठीक है। अगली वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि वो बच्चे जो सेकंड कंपार्टमेंट का एग्जाम दे रहे थे, देने वाले थे, और वो बच्चे जो प्राइवेट कैंडिडेट की तरीके से सीबीएसई बोर्ड में एग्जाम देने वाले थे, तो क्या उनके लिए भी ये सारे रूल फॉलो होंगे या नहीं होंगे, और होंगे तो किस तरीके से होंगे। मेरे साथ जरूर बनिए, बने रहिएगा। Thank you so much. अपना जरूर ध्यान रखें एंड बाय बाय।